दोस्तो मैं आपका मोनुसा हूँ जो इसमें मैं ग्राम पंचायत कल्याण पुल बरवली में हूँ दिकासखण में जनपदर्ध्या और हम बर्मी कंपोस्ट करने आये हैं जो गाय का गोबर इसमें फेका जाता है और ये हर ग्राम सभव में बनाया गया है और देख लिजिए इसमें ठोस्यों तरल अप्सिष्ट परबंधन केंद्र है ये गोबर गड़ा और ऐसे ही ये गड़ा रहता है इसमें गोबर फेका जाता है और गोबर फेकने के बाद इसमें खाद बनता है और ये सरकार की बहुत अच्छी योजना है देख लिजिए कितना सुन्दर्ता से चोटा-चोटा बनाया गया है जिससे गोबर को सुरच्चित रखा जाए और इससे खाद बनाया जाए तो हम लोग आप लोग से यही रिक्वेस्ट करते हैं कि गोबर को इधर-धर मत बहाए और गोबर गड़ा है बहा है और ये सार ने इसको देख हुए सुस्टे हुए ग बनाया है और ये इधर कूड़ा पिर्थक्रण केंद्र है इसमें जितने भी लोहा प्लास्टिक कांच अनिसमान जितने भी हैं वो सब इसमें रखा जाएगा ये भी सरकार द्वारा किया गया है देख लिजे कितना सुंदर्ता से क्या-क्या सरकार कर रही है देख रखते है आप लोग और ये है समदाइक सौचाले जो एक समदाइक सौचाले रहता है ये देखे कितना अच्छा मोर जा रहा है और ये देखे समदाइक सौचाले है ये भी कल्यांट बरॉलीम बनाया गया है तो आप लोग देखते होंगे सरकार ने कितना अच्छा योजना बनाया है इसमें पुरुस महिला चाहे जो भी हो सकता है इसमें आ सकता है और आप लोग जानते हैं कितनी गर्मिया हो रही हैं तो गर्मियों को देखते हुए आप लोग पसो पच्छी जानवर के लिए पानी रखे बाहर पानी रखे च्छत पर पानी रखे दाना के लिए परबंद करि और जितना हो सके गर्मी से बचिए हम लोग आप से यही रिकेस्ट करते हैं और आप लोग मस्त रहिए स्वस्त रहिए और भारत माता के लिए कुछ करके दिखाईए जय हिन जय भारत धन्यवाद